हालो एंड वेलकम टू यूनिक जनकारी आज के इस वीडियो में हम प्रोब्लम सल्विंग थू प्रोग्रामिंग इन सी के विक कराएंगे तो आप लोग जल्दे से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल इकनता बात दीजे ताकि हमारे वीडियो अप्लोड होते ही आप लोग के पास पहुंचाएं प्रोब्लम सल्विंग थू प्रोग्रामिंग के विक फोर का जो एसाइमेंट है इसक फर्स नमबर कोश्चन है इसका जो राइट टेंसर होगा बीनमबर अप्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट आप एक प्रोग्राम है जब आप इसको रन कराईएगा तीन नंबर वाले प्रोग्राम को तो क्या आएगा अंसर तो आप जो इसमें पूछ रहा है जो इन्पूट नंबर अगर कुछ डाला जाएगा इंटर नंटिजर के पास तो उसके बाद आउटपूट क्या निकलेगा जो हम जो चीज इंटर एंटिजर में डालेंगे उसके अस्थान पर वही चीज हमको प्रिंट होगा तो इसका जो राइट अंसर होगा तीन का डी नंबर अप्शन होगा यहां पर एक प्रोग्राम है जब आप इसको रॉन कराएगा तो इसका जो प्रिंट होगा इसमें जो आउट्पूट निकलेगा वो टू और फॉल्स दोनों निकलेगा तो इसका जो रॉन करेगा तो क्या प्रिंट होगा स्वैम लिखा हुआ आपके डालोग बॉक्स में प्रिंट होगा तो छेर नमबर का रॉन कराएट अंसर स्वैम हो जाएगा यह नमबर ऑप्शन हीर साथ नमबर कुछन है इन थे फॉल्वग एजम पर टेल विच अस्टेट्मन इस करेक्ट इफ कंडिशन वन इस इप्ल तो इसका जो रॉन करेंट रॉन करेंट वं तो जब यहां पे आप यह कंडिशन जब होगा तो इसका जो रॉन कर आण सर होगा फिर 8 number question है, the purpose of the following program, fragment, b is equal to s plus b, s is equal to b minus s, b is equal to b minus a, where s and b are two integers, is 2, तो इसमें, इसका जो 8 number का answer होगा, transfer the content of b to s, जो b का content है, उसको s में transfer करेंगे, तो इसका जो answer आएगा, तो इसका 8 number का question खराएट answer होजाएगा, b number of sun, फिर 9 number question है, choose the correct output of the following issue code, इसका जो इसमें प्रोगाम दियागा है, लेकिन इसको run कराने पर, इसका compilation error आ रहा है, मतलब इसको प्रोगाम को जब run करा रहा है, तो प्रोगाम में error आ रहा है, error कहां आ रहा है, तो इसमें, if variable 1 is equal to 5, इसमें error आ रहा है, लेकिन इसमें error का तो कोई option दिया नहीं है, तो हम इसको question को छोड़ दिया है, आप इसमें कोई भी answer मार देंगा, तो आपका answer सही हो जाएगा, फिर दोस नमबर question है, what will be the output and is logical and operation, तो इसमें इसके बाद एक program दिया है, तो जब इसको आप run कराएगा, तो इसका जो answer dialogue box print होगा, उसमें 0 और उसके नीचे 11 लिखा रहेगा, तो programming के week 4 का assignment 4 का हम assignment आप लोग को करा दिये, आप लोग जल से जल हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए, और आगे वाले वीडियो आने वाले आपको जल से जल मिलते रहेंगे, thank you, thank you person